त्राइ करा रहे हैं आज मैं आपको खिलाने वाली हूँ बाहू बली पराठा ठाने के बाद वर्सी फिलिक्स आई किया बात है ठीक है जिसके दो पहले आएगा केविच गाजर पर्सी पिल्ट सिम्ला पोनिया अभी जो मसाले वह तो आपको सब को पता ही कि पंजाब से आते ह तो अभी तक आप ने जो पराठे में देखा है सब कुछ हेल्दी ही डाला गया है वेजिटेबल्स हो गया या मसाले हो गए आँटी ने बताई दिया है तो बाहू बली तो खाई सकते हैं भाई इस पराठे को और बाठी है इसकादर आएगा मायो अच्छा इसकादर आगया चीज देखिए मायनी जैट करने के बाद चीज भी एट कर लिया गया है और जो मसाला वेजिटेबल्स डाला गया था उसको बढ़िया से मिट्ट अभी सिर्पिंग तैयार किया जा रहा है इसके बाद अभी बहुत सारी चीजे हैं जो पॉसस में है देखिए उसके बाद जो आटा है वो ले लिया गया है आटा आटा आटी के वहां गेमुका रहता है मैदा बिल्कुल भी नहीं रहता है वैसे आटी की ये तिसरी ब्रांच चे नया वाला लोकेशन है जो मैं आपको भी बता दूँगा जहां आने के बाद आप ये पराठा बिल्कुल ट्राई कर सकते हैं इसके अलावा इनके वहां और भी पराठी की बहुत सारी वराइटी आपको मिल जाएगी पराठे के अंद आप में रहते हैं तो आपने जरूर ही त्राई किया होगा और ये जो पराठा है तरह पर आ चुका है वह कहंतार जहां पर ये एकदम बढ़िया राई किया जाएगा कुछ्पी और क्रंच ए निए ब्रांच का ये ब्रांच का ट्रांच का उनकर पांट इस सेले के दोगे ड यह देखिए दोनों साइन से जो पराथा एक्दम बनिया से क्रिस्पी क्रेंशिस ने की लिया गया है लुको आप यह देखिए आपर जो पराथा है टकिंग किया जा रहा है इसमें टोटल आज दिस आने वाले हैं पराथे में दो लोग का आराम से शेयर कर सकते हैं तो यह देखिए उपर से यह पर चीज हैट किया जा रहा है आणडी इसमें पनी चीज दोनों ही रहता है पनी चीज दोनों रहता है यूर्पर से आए गाँ इस पराथे के साथ आपको मिलने वाला है दाही साथ में आगया है तुमैटो सौस और यह ग्रीन चक्ति जो इनकी बहुत ही फेमोस है और बहुत ही स्पेशल चक्ति यह जो पराथे के साथ प्लाज जबाब लगती है चले आपको बताता हूं मैं इनका लोकेशन यह है मोटा वराच्छा और आउटर रिंग रोड आगे जो सरकल आप देख़ें यह है वालक जंक्शन और यहीं एक्जेक्ट आया हुआ है सुजल्स